अब आगे देखते हैं अभ्यास कार्य का शेष भाग, लिखित प्रश्न उत्तर। लिखित प्रश्न उत्तर में है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नंबर वन है, गर्मी की छुट्टियों में मीता और उसके भैया ने क्या क्या किया होगा? क्या क्या किया होगा? आप लोग क्या क्या करते हो, ये वर्णन इसमें करना है। गर्मी की छुट्टी में मीता जो है अपने भैया के साथ खूब मज़े किए होंगे, कहीं घूमने गए होंगे, घर में कुछ साथ में बैठ के टीवी, कुछ स्कूल के बातें, कुछ इधर उधर की बातें किए होंगे। आप अपनी गर्मी की छुट्टियों में क्या-क्या करते हैं, इसका वर्णन आपको खुद करना है। क्या-क्या करते हो, कहाँ जाते हो, कहाँ जाना अच्छा लगता है, घर में रहना अच्छा लग, घर में रह के आप क्या टीवी के माध्यम से मनोरंजन करते हो या पेंटिंग ड्राइंग के माध्यम से मनोरंजन करते हो, ये सब आपको लिखना है। नंबर थ्री है, मीता के स्कूल में पहले दिन नए बच्चों का स्वागत कैसे किया गया? कैसे किया गया? तिलक लगा के मुंह मीठा करके स्वागत किया गया। मीता को इनाम क्यों मिला? क्यों मिला इनाम? स्कूल में नए बच्चों के स्वागत के उपलक्ष्य में कार्यक्रम देने पर इनाम मिला। इनाम किसने दिया मीता को? प्रधानाचार्य महोदया ने इनाम दिया। ओके, आगे आ जाइए, सही उत्तर पर राइट का चिन्ह लगाइए। नंबर वन है, मीता ने किसको पत्र कहाँ लिखा? किसको लिखा और कहाँ लिखा? तो नंबर वन है, नानी के घर में, भाई के स्कूल, छात्रावास में, गांव के घर में, मामा के घर में। किसको लिखा? नानी के घर में। नानी के घर में किसको लिखा? अपने भैया को पत्र लिखा। नंबर टू है, किसके घर गाय का बछड़ा है? मामा के घर में, प्रधानाचार्य के घर में, शांता काकी के घर में, शहर में। कहाँ है गाय का बछड़ा? शांता काकी के घर में। नंबर वन में आएगा नानी के घर में। आगे देखिए, मूल्य परक प्रश्न में आ जाइए। पत्र को भेजने के लिए हम कहाँ जाते हैं? कहाँ जाते हैं पत्र को भेजने के लिए? डाकघर जाते हैं। यस। पत्र भेजने के लिए और कौन-कौन से साधन हैं? फैक्स के माध्यम से, दूरभाष के माध्यम से, डाकघर में पत्र के माध्यम से हम पत्र, डाकघर जाके हम पत्र भे, पोस्ट ऑफिस जाके पत्र भेज सकते हैं। आगे देखिए, भाषा की बात में आ जाइए। काल को बताया गया है। काल किसे कहते हैं?
बीते हुए समय में जो किया गया कार्य होता है वो काल कहलाता है। समय बीता हुआ होता है, चल रहा होता है और आने वाला भी होता है। तो इस समय के इस रूप को क्या कहते हैं? काल कहते हैं। काल कितने प्रकार के होते हैं? काल तीन प्रकार के होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। भूतकाल किसे कहेंगे? जो बीत चुका है। बीत चुका है में क्या क्या वर्णन होता है? था, थे, थी। वर्तमान काल है जो अभी चल रहा है, इसमें हम बोलेंगे है, हूँ, हो। नंबर थ्री है भविष्यत काल में जो होने वाला है। होने वाले रहते मीन्स हो, होगा, जाएगा, गा, गे, गी का वर्णन होता है। तो निम्न के काल रूप को लिखिए। ये आप लोग के लिए होमवर्क है, ये काल रूप को आपको लिखना है। ओके, मैं कल नई दिल्ली गया था। था का वर्णन यहाँ पे दिया हुआ है, भूतकाल में होता है, उत्तर भी दिया है। वैसे ही गाय हरी घास चर रही है, है का वर्णन जो है यहाँ पे वर्तमान काल में हुआ है। वैसे ही सुहानी कल शाम तक दिल्ली पहुँच जाएगी, गी का वर्णन भविष्य काल में हुआ है। वैसे ही नंबर फोर है, वाह क्या खूबसूरत मौसम है, है का वर्णन वर्तमान काल में हुआ है। आपको ये सब बुक में ही करना है। ओके, आगे आ जाइए। आपकी कक्षा में छात्र कैसे हैं? अपने बड़े भाई को पत्र लिखकर बताइए। मैं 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 जो आप लोग को होमवर्क दी हूँ, पत्र लिखना है। आप अपने बड़े भाई को भी पत्र लिख सकते हो अपने स्कूल की जानकारी देने के लिए, और एक पत्र जो है आप अपने घर की जानकारी देने के लिए, मीन्स घर में आप कैसे मज़े कर रहे हैं उसके बारे में भी लिख सकते हो। नंबर ग है विलोम शब्द लिखिए। ये भी आप लोग के लिए होमवर्क है, विलोम शब्द लिखिए। जस्ट उल्टा लिखना है, सुबह का शाम, नीचे का ऊंचा, खुलना बंद, गरीब अमीर, छोटा बड़ा, देश विदेश। ये आप लोग के लिए होमवर्क है। नंबर घ भी आप लोग के लिए होमवर्क है। जो अशुद्ध शब्द दिया हुआ है उसको शुद्ध, कुछ मात्रा में गलत है, कुछ वर्ण में गलत गलती दिया हुआ है, उसको शुद्ध करके लिखना है। ओके, आगे देखिए, रंगीन कागज़ से एक एक पोस्ट कार्ड, अंतर्देशीय लिफाफा बनाइए। डाकघर जाकर स्पीड पोस्ट के पोस्ट के द्वारा पत्र कैसे भेजते हैं, इनकी भी जानकारी आप ले सकते हो। इसमें दिया गया है, इनके नाम लिखिए। देखो ये अंतर्देशीय है, नाम लिखना है। ये जो है लिफाफा है, ये पोस्ट कार्ड है, ये रंगीन लिफाफा है, ये पोस्ट कार्ड है और ये लिफाफा है। ठीक है, तो आप बुक वर्क को बुक में ही करिएगा। जो क्वेश्चन आंसर है, प्रश्न उत्तर है, उसको कॉपी में करना है। Okay, thank you.